नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Jyotish Secrets. धनु राशि वालों 2021 आपके जीवन में क्या कुछ बदलाव लेकर आएगा, आज हम आपको आपके साथ यही साझा करेंगे। तो चलिए वीडियो के अंत तक बने रहें और ये प्रिडिक्शन चंद्र राशि पर आधारित है। धनु राशि वालों, अगर हम 2021 की चूंकि यहाँ बात कर रहे हैं तो साल 2021 में सकारात्मकता ज़्यादा बढ़ेगी, क्योंकि देखिए उतरती हुई साढ़े साती का जो पहला उतरती हुई साढ़े साती यानी अंतिम चरण ढाई साल अंतिम के, और उसके जो सवा साल होते हैं वो ज़्यादा कष्टकर होते हैं और सवा साल थोड़े अच्छे होते हैं। तो करीब करीब आप सवा साल गुजार ही लिए हो और अगले साल से जो उतरती हुई आपकी साढ़े साती है वो भी थोड़ा अच्छा फल देने लगेगा। और वैसे भी आपका जो स्वामी है देवगुरु बृहस्पति आपके त्रिकोण में रहेंगे और केंद्र त्रिकोण राजयोग बनाकर चलेंगे। अब केंद्र त्रिकोण राजयोग बनेगा तो सुख और सौभाग्य दोनों ही बढ़ेगा। जो विद्यार्थी हैं उनके लिए भी शुभ फल लेकर आएंगे। और लव रिलेशनशिप में आप लोग एक दूसरे से विवाह करने की सोच रहे हैं तो यकीनन कर सकते हैं। वैवाहिक जीवन भी अच्छा रहेगा और संतान प्राप्ति के एक सुंदर सा योग बनेगा। वैसे तो एक और बात है, यहाँ पर बुधादित्य योग भी बनेंगे, क्योंकि सूर्य बुध सूर्य का धनु राशि में बुध के साथ होना यहाँ बुधादित्य योग बनाएंगे। अब ऐसे में आप जो धनु वाले हैं उनके लिए ये जनवरी का महीना आपके जीवन को बदलने वाला होगा। आप अगर जॉब करते हैं तो आपके साथ काम करने वाले लोग आपके आपसे बहुत प्रभावित रहेंगे, आपकी वाणी का वेट बढ़ेगा, लोग आपको सुनना पसंद करेंगे, आपके साथ काम करना पसंद करेंगे। और जो व्यवसायी हैं, अभी तक आपने जितने भी पैसे इन्वेस्ट किए हैं उसके लाभ अब मिलेंगे। हालांकि बिजनेसमैन के लिए यह समय सुखद रहेगा, क्योंकि आपको आकस्मिक धन लाभ भी होगा और यहाँ पर आपका स्वास्थ्य भी अच्छा रहेगा। तो ये सोने पे सुहागा वाला बात हो गया। बात करें अगर फरवरी के महीने की, तो देखिए फरवरी के महीने में आपके जो राशि के स्वामी हैं सुख के स्थान पे हैं देवगुरु, अब अपनों के साथ सुखमय जीवन जिएंगे। घर में चूंकि सुख के घर में चार ग्रह एक साथ रहेंगे तो चतुर्ग्रही राजयोग बनेगा। अब आपके तमाम कार्यों में सफलता थोड़े से प्रयास में भी ज़्यादा मिलेगी। धन के मामलों में भी आप तरक्की करते नजर आएंगे और अगर लव रिलेशनशिप में हैं तो ज़्यादा अच्छा वक्त है। आप धनु राशि के विद्यार्थी हैं या फिर आप जॉब के लिए, व्यवसाय के लिए विदेश जाना चाहते हैं तो इस समय प्रयास ज़रूर करें, क्योंकि विदेश संबंधी योग भी बन रहे हैं फरवरी के महीने में। मार्च के महीने में चूँकि यहाँ पर आपके जो स्वामी हैं देवगुरु, वो आपके जीवन में आपका पराक्रम बढ़ाते नजर आएंगे। आप अपने बलबूते ऊंचाइयों को प्राप्त करेंगे। सूर्य भी कुंभ राशि में आएंगे तो यहाँ पर सुख संपत्ति का आपको प्राप्ति होगा। इस समय आपका व्यापार ज़्यादा अच्छा नहीं रहेगा, लेकिन क्योंकि यहाँ पर व्यापार भाव में राहु मंगल का अंगारक योग है जो आपको यहाँ बहुत फायदा नहीं दिलाएगा, इसलिए ज़रूरत से ज़्यादा सामान किसी को उधार मत दीजिए, नहीं तो आपके कम से कम सामान आपके पास है तो आज न कल बेच लेंगे, लेकिन अगर आप उधार दे देंगे तो वो पैसे डूबने के आसार बनेंगे। ज़रा ध्यान रखें, अपनी वाणी पर, अपने स्वभाव पर मधुरता कायम रखें। इस समय कुछ भी अनावश्यक बोलने से, वाद विवाद में पड़ने से बचें। अप्रैल के महीने में आपके लिए बहुत सारी राहत लेकर आएगा, क्योंकि मार्च के महीने में थोड़ी सी उथल-पुथल है। ऐसे में अप्रैल का महीना आपके लिए सुखद रहेगा। अगर आप व्यापारी हैं, जो अभी तक तनाव था वो तनाव कम होगा और आपका स्वास्थ्य थोड़ा सा साथ निभाता कम नजर आएगा। हालांकि शनिदेव की दृष्टि यहाँ आपके लिए स्वास्थ्य के मामलों में बुरा प्रभाव डाल रहा है, तो रोज शाम में ओम शं शनैश्चराय नमः का जप करें और भगवान सूर्य को प्रणाम जरूर करें, आपका स्वास्थ्य बेहतर होगा। वैसे तो शुक्रदेव आपके लिए यहाँ पे उच्च के होके रहेंगे, तो यहाँ पर बस ये समझ लें कि वैवाहिक जीवन बहुत सुखद रहेगा, लेकिन जीवन साथी को ऐसा कुछ मत कहिए कि आपका रिश्ते में थोड़े से आ, आप लोगों के बीच थोड़ा सा दूरी आ जाए। लव लाइफ में थोड़ी सी संघर्ष है, लेकिन हाँ थोड़े बहुत नोक झोंक के साथ प्यार भी बढ़ेगा। मानसिक चिंताएं थोड़ी सी इस मामले में है लव और आपका वैवाहिक जीवन में। अब मई के महीने की अगर बात की जाए तो ये जो मई का महीना है, इसमें शनिदेव आप और यहाँ पर सूर्य, देखिए यहाँ पर क्या होगा ना, आपके जीवन में केंद्र त्रिकोण राजयोग बनेगा इस महीने। शुक्र बुध एक साथ बैठे हैं तो यहाँ पर होगा क्या, थोड़ा बहुत उतार चढ़ाव रहेगा व्यापारियों के लिए, लेकिन अगर आप मेहनत करते हैं ईमानदारी से तो सफलता मिलना तय है। लव रिलेशनशिप की बात करें या पारिवारिक जीवन की बात करें तो यहाँ मई का महीना अच्छा है, एक दूसरे का साथ मिलेगा, स्वास्थ्य भी बेहतर रहेगा और इस समय वैवाहिक जीवन में मधुरता रहेगी। आपके संबंध में एक बार फिर से आपको सुखद एहसास होगा, आपको लगेगा कि नहीं जो गलती थी वो जो बीत गई वो गलत है, अब फिर से नई शुरुआत करते हैं। जून का जो महीना है वो धनु वालों के लिए, चूँकि आपके जो राशि में देवगुरु बृहस्पति अब यहाँ पर केंद्र में भाग्य को देख रहे हैं, यानी कि भाग्योदय होगा इस जून के महीने में। और 20 जून को वक्री हो जाएंगे देवगुरु, 18 जून तक, 18 अक्टूबर तक वक्री रहेंगे। ऐसे में देवगुरु आपके लिए अच्छा ही देंगे फल, लेकिन फिर भी भाग्य को देख रहे हैं तो आपका बिजनेस में सुधार होगा, आकस्मिक लाभ होगा। इसमें आपका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा, आपका स्वास्थ्य थोड़ा सा ध्यान रखना होगा अपने स्वास्थ्य में, और थोड़ा सा उतार चढ़ाव है, इसका ध्यान रखें। जुलाई के महीने में थोड़ा बहुत तनाव है, लेकिन बारहवें भाव में चूंकि यहाँ देवगुरु हैं तो नकारात्मक योग बन रहा है, तो कार्य क्षेत्र में थोड़े से आपको सतर्क रहना होगा। कोई ऐसा काम ना करे कि लोग आप पे बेवजह के कलंक लगा दें, मिथ्या आरोप लगा दें। और यहाँ सूर्य भी मिथुन राशि में आएंगे तो थोड़ा सा अपने स्वास्थ्य का आपको ध्यान रखना होगा। अभी तक आपने जो भी पैसे इन्वेस्ट करके रखे हुए हैं कहीं भी, उसका लाभ आपको मिलेगा। लेकिन अगर हम बात करें आपके लिए अगस्त के महीने की, तो इस महीने में देखिए आपका चूँकि यहाँ पराक्रम बढ़ेगा, आपके लिए अच्छा है, क्योंकि कार्य क्षेत्र में आपके जो स्वामी हैं शनिदेव वक्री होकर अच्छा ही फल देंगे, लेकिन सूर्य का राशि परिवर्तन कर्क में होगा तो बुध के साथ एक बार फिर से बुधादित्य योग बनाएंगे तो परिश्रम आपसे आप बेहतर फल पाएंगे। तो ये चीज़ें यहाँ पर अच्छी है, लेकिन अपने स्वास्थ्य का ध्यान बनाइएगा, देख देखते रहिएगा। वैसे सितंबर के महीने की बात करें तो सितंबर के महीने में केंद्र त्रिकोण का स्वामी होकर, जो आपके राशि के स्वामी है ना, भाग्य भाव में बैठे हैं, तो यकीनन आपका प्रेम भाव पर दृष्टि है। अब यहाँ गज केसरी योग भी बनेगा जो सफलता का द्वार खोलेगा। बुध शुक्र सुख स्थान में बैठे हैं तो वो भी लाभ देंगे, तो यहाँ चीज़ें बेहतर होगी, लेकिन स्वास्थ्य का यहाँ भी ध्यान रखना है। यानी कि इस 21 में आपको स्वास्थ्य का बहुत ख्याल रखना होगा। धन के मामलों में थोड़ी बहुत इधर उधर होगी, लेकिन धन आ ही जाएगा। जैसे ही अक्टूबर का महीना आता है तो आप जो व्यापारी वर्ग हैं उनके लिए ये समय थोड़ा सा उतार चढ़ाव होगा, लेकिन देवगुरु बृहस्पति की अष्टम में नीच का होकर बैठना, शनिदेव के पीड़ित होना, यानी कि यहाँ पर देखिए आपके लिए थोड़ी बहुत समस्याएं हैं, पर धन हानि का कारण बन रहा है। तो इसके लिए आपको रोज ओम संग शनिश्चराय नमः का जप करना चाहिए। कष्ट ज़्यादा हो तब शनिवार के दिन सरसों का तेल आप स्टील की कटोरी में लेकर छाया देखकर आप पीपल के वृक्ष के नीचे रख दें या किसी गरीब को दान कर दें, कटोरी के साथ ही तो राहत मिलेगी। लेकिन विदेश से, से जो कारोबारी है उनके लिए लाभ के योग बनेंगे इस महीने। बात करते हैं आपके लिए दिसंबर के महीने की, तो देखिए यहाँ पर आपके करियर में ऊंचाइयाँ आएंगी, वैवाहिक जीवन में थोड़ी बहुत उतार चढ़ाव है, लेकिन फिर भी ये समय धन के मामलों में बहुत सुखद रहेगा। और इस समय बुधादित्य योग फिर से एक बार बनेगा, जो विद्यार्थी हैं उनके लिए छप्पड़ फाड़ सफलताएं लेकर आएगा और स्वास्थ्य भी इस महीने में आपका साथ निभाएगा। तो कुल मिलाकर ये 2021 भी आपके लिए अच्छा है, पर थोड़ा सा उतार चढ़ाव रहेगा।
ओवरऑल आप अपने राशि के स्वामी को मजबूत करें और हम फिलहाल आपसे विदा लेंगे। हर हर महादेव।